Good morning dear students, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे हमारी जो टेंथ क्लास की बुक हिज First Flight का जो चैप्टर नंबर सेवन्थ है उसका जो पार्ट टू Coorg, उसकी समरी को हम पूरी डिटेल के साथ करेंगे। Coorg एक ऐसी जगह है जो बहुत ही खूबसूरत है और इस Coorg को देखकर ऐसा लगता है जैसे स्वर्ग का टुकड़ा भगवान के राज्य से दूर चला गया हो और पृथ्वी पर आकर इस जगह पर बस गया हो। Coorg इतना ज़्यादा खूबसूरत है, वहाँ की सुंदरता इतनी ज़्यादा अच्छी है कि वो आदमी को अपनी तरफ आकर्षित करती है। इसलिए यहाँ पर जो टूरिस्ट है वो बहुत काफ़ी मात्रा में आते हैं। यह मैसूर और मैंगलोर के बीच कहीं है। यह असमान ऊंचाई की कम पहाड़ियों वाला क्षेत्र है। यहाँ के जो पुरुष है वो बहुत बहादुर होते हैं और Coorg की जो महिलाएँ हैं वो बहुत ही सुंदर होती हैं। जगह जगह पर विभिन्न प्रकार के जंगली जानवर भी यहाँ पे देखे जाते हैं। कोडागू के रूप में भी इसको जाना जाता है। Coorg को कोडागू के नाम से भी जाना जाता है। यह कर्नाटक के सबसे छोटे जिलों में से एक है। The writer describe the hill station of Coorg. इस चैप्टर में जो राइटर है वो Coorg के हिल स्टेशन के बारे में डिस्क्राइब करता है। Located in the Western Ghat in the state of Karnataka, जो कर्नाटका के वेस्टर्न घाट की तरफ पड़ता है। It is located midway between Bangalore and Mangalore. यह बैंगलोर और मैंगलोर के बीच में पड़ता है। कौन सा? Coorg. The suitable time to visit Coorg is from September to March. Tourist के लिए जो यहाँ की यात्रा करने का जो सबसे परफेक्ट टाइम है वो सितंबर टू मार्च है। The place is famous for coffee plantation, evergreen forest and spice. जो Coorg है वो Coorg coffee plantation, evergreen forest, सदाबहार जंगल एंड स्पाइसेस और मसालों के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। There are abundant rain forest which cover thirty percent of the area. यहाँ पे पर्याप्त मात्रा में बारिश होती है। लगभग थर्टी परसेंट एरिया में यहाँ पर बारिश होती है। The Coorgi man are brave, जो कुर्गी आदमी हैं वो बहुत ही ज़्यादा बहादुर होते हैं, वॉरियर बहुत बहादुर योद्धा होते हैं। Who are permitted to keep firearms without a licence. इतने ज़्यादा प्रसिद्ध होते हैं, बहादुर होते हैं और इनकी बहादुरता के कारण, इनके कारण विद पर सरकार ने इनको परमिशन दी हुई है कि विदाउट ए लाइसेंस, ये बिना कोई लाइसेंस हथियार रख सकते हैं। ड्यू टू their trustworthiness, उनके विश्वास के कारण उनको परमिशन दी, दी हुई है कि ये हथियार रख सकते हैं बिना licence. The women of Coorg are pretty, जो औरतें हैं Coorg की वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर हैं। Coorg is also known as Kodagu, Coorg को कोडाऊ के नाम से जाना जाता है और इसको कोडागूज भी कहा जाता है। Though are the Hindus by religion, हालाँकि ये धर्म के आधार पर इनको हिंदू माना जाता है, but their customs differ from those of mainstream Hindus, लेकिन उनका जो रहन सहन है, जो उनके रीति रिवाज हैं, वो हमारे हिंदू धर्म से मेल नहीं खाते हैं, उनसे बिल्कुल डिफरेंट है। They marry within their community, वो अपनी कम्युनिटी के लोगों से शादी करते हैं। उनका जो वे ऑफ मैरिज है वो हमारे हिंदू धर्म से बिल्कुल अलग है। Kodavus are said to be Greek और अरबिक डिसेंट, कोडाउज के बारे में ये कहा जाता है कि वे ग्रीक और अरब की संतान हैं, उनके वंशज हैं। Some soldier of Alexander army settle here. एक बार सिकंदर यहाँ पे अपने सैनिकों के साथ आया हुआ था, तो क्या होता है कि उसके एक आर्मी का एक बहुत बड़ा हिस्सा यहीं रुक गया और उनके लिए आगे बढ़ पाना मुश्किल हो गया। तो उन्होंने क्या किया, यहाँ के जो लोकल्स थे उन लोकल्स के साथ उन्होंने मैरिज की और वो वहीं पे रुक गए। Also as the ethnic dress of the Kodavus, और कोडाउज की जो ड्रेस है उसके आधार पर हम ये कह सकते हैं Kuppia is similar to the Arab garment Kuffia. जो ये यहाँ के कोडाऊ के जो लोग पहनते हैं ड्रेस उसको कुपिया कहा जाता है। वो बिल्कुल अरब में जो खुफिया है, जो पहनावा है, अरबवासी जो पहनावा पहनते हैं, एक लंबा कोट पहनते हैं, वो बिल्कुल उनका जो पहनावा है वो बिल्कुल अरब जैसा दिखाई देता है, इसलिए इनको अरबी वंशज भी माना जाता है।
It is said, ये कहा जाता that may be their ancestor were Arab और कुर्द, हो सकता है उनके जो वंशज है वो अर-, अरब हों या कुर्द हो। The river Kaveri, यहाँ पे कावेरी नदी का जन्म स्थान है। फ्रॉम the Coorg, Coorg की जो पहाड़ियाँ हैं वहाँ से कावेरी नदी निकलती है। The fish named Mahaseer is found in the river. इस नदी के तरोताज़ा पानी में महासेर नाम की मछलियाँ पाई जाती हैं। मैनी एनिमल्स एंड बर्ड्स, इसमें बहुत से जंगली जानवर पाए जाते हैं, पक्षी पाए जाते हैं, जैसे कि like kingfishers, langurs, squirrels and elephants. इस तरह के जानवर, बर्ड्स हमें वहाँ देखने को मिल जाते हैं। Can be spotted along the river, ये नदी, नदी के पास पास पाए जाते हैं। Tourist relax in the serene atmosphere, यहाँ का जो बहुत ही शांतिपूर्ण एटमॉस्फेयर होता है, माहौल होता है, उसमें यहाँ जो टूरिस्ट है, सैलानी हैं, वो आराम करते हैं। And also enjoy adventure sports, और जो रिस्की वर्क होते हैं, एडवेंचर, जो खतरों से भरे हुए गेम होते हैं, उनको वो खेलना पसंद करते हैं। जैसे लाइक रिवर राफ्टिंग, नदी में राफ्टिंग करना, कैनोनिंग, नाव चलाना, रैपलिंग, माउंटेन बाइकिंग, पहाड़ों पर बाइक चलाना, रॉक क्लाइंबिंग, पहाड़ों पे चढ़ना, एंड ट्रैकिंग और पैदल यात्रा करना, ये उनके प्रमुख एडवेंचर स्पोर्ट्स हैं। While trekking on the nature trails, और जो प्रकृति की जो पगडंडियाँ होती हैं, रास्ते होते हैं, एनिमल्स लाइक, यदि आप वहाँ पे चलते हो, वहाँ पे आपको बहुत से जानवर की कंपनी मिलती है, जैसे मैकाक्स, एक लंगूर बंदर की तरह, Malabar squirrels, langurs and slender loris, इस तरह के जो जानवर है वो आपको पेड़ों पर दिखाई देते हैं। The major tourist attraction are the Brahmagiri hills, लेकिन जो सबसे बड़ा जो टूरिस्ट सैलानियों का जो सबसे अट्रैक्शन, आकर्षण का जो केंद्र होता है वो ब्रह्मगिरी की पहाड़ियाँ होती हैं। निसर्गधाम आइलैंड, यहाँ पे निसर्गधाम एक आइलैंड, एक टापू है। एंड बेलेक्यूपी, एक बेलेक्यूपी एक, एक बस्ती का नाम है, तिब्बतन सेटलमेंट, तिब्बत वासियों की एक बस्ती है, ये यहाँ पे देखी जा सकती है। यहाँ पे हम बहुत से साधु संतों को, बौद्ध धर्म के, बौद्ध धर्मों के साधु संतों को जो वहाँ पे मेडिटेशन करते हैं, पीले और लाल रंग के वस्त्र पहने हुए हम उनको काफ़ी मात्रा में देख सकते हैं। Coorg gives visitor a feel of India's diverse culture. Coorg यहाँ के सैलानियों को, जो भी यहाँ पर टूरिस्ट जा, जाते हैं, उनको इंडिया की डाइवर्स भिन्न भिन्न जो अलग अलग कल्चर है उसके बारे में बताता है, क्योंकि वहाँ पे पहनावा है वो अरबवासियों जैसा दिखाई देता है और वहाँ का जो मैरिज फंक्शन है या कोई भी फेस्टिवल मनाते हैं, उस फेस्टिवल में वहाँ पर ग्रीक लोगों की संस्कृति दिखाई देती है और वे जो हॉस्पिटलिटी के लिए भी जाने जाते हैं, मीन्स वे आदर सत्कार के लिए भी, मेहमानबाजी के लिए भी वो जाने जाते हैं। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। Have a nice day. Thank you very much.